Hello friends, आज हम घर पर ही बनाएंगे whipped cream और वो भी बहुत थोड़े से सामान से। फ्रेंड्स, इसे बनाना बहुत आसान है, तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक खाली कप, या आप कोई ग्लास का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ मैंने लिया है दूध। दूध हमें बहुत थोड़ा सा ही चाहिए। मैं यहाँ पर एक छोटा चम्मच यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो बड़ा चम्मच भी ले सकते हैं। और मैंने इसमें 10 चम्मच दूध ले लिया है। फ्रेंड्स, ये फुल फैट क्रीम दूध है, अगर आप चाहें तो दूसरा दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये है पाउडर्ड शुगर, यानी घर पर ही हमने चीनी को पीसा है। तो अब हम चीनी भी उतनी ही ले लेंगे जितना हमने दूध लिया था। उसी चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं फ्रेंड्स। उसी चम्मच की मदद से हम पिसी हुई चीनी हमारे दूध में डालेंगे। दूध में चीनी डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स। अगर आपको लगता है कि ये ठीक से घुला नहीं है तो आप इसे प्लीज़ अच्छे से घोल लीजिएगा। और अब इसमें हम डालेंगे वेनिला एसेंस एक छोटा चम्मच। बिल्कुल छोटा स्पून मैंने लिया है। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम फ्रिज में रख देंगे दो घंटे के लिए सेट होने के लिए। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ अमूल बटर। फ्रेंड्स, आप चाहें तो बिना नमक वाला जो बटर आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर नमक वाला ही बटर लिया है। अब हम बटर जो है इसे थोड़ा रूम टेम्परेचर पर आने देंगे, यानी हमें बहुत ज़्यादा सख्त बटर नहीं चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा नरम। अब इसे हम एक खाली बाउल में कर लेंगे और इसके बाद मैं यहाँ पर इलेक्ट्रिक बीटर होता है, इससे इसे बीट कर रही हूँ। अगर आपके पास हैंड whisk है तो आप उससे भी इसे whisk कर सकते हैं। तो इसे हमें अच्छे से बीट करना है जब तक कि इसका रंग नहीं बदल जाता। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल सफ़ेद कलर का हो गया और बहुत फ्लफ़ी हो गया है। अब ये बिल्कुल भी टपक भी नहीं रहा है। तो इस स्टेज पर हम इसमें जो हमने दूध रखा था फ्रिज में वो डालेंगे, लेकिन हम धीरे-धीरे इसमें ये दूध मिक्स करेंगे, यानी कि दो-दो चम्मच या एक-एक चम्मच दूध हम डालते जाएंगे और इसे अच्छे से whisk से मिक्स करते जाएंगे। अच्छे से हमें इस क्रीम को बीट करना है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हमारी क्रीम रेडी हुई है और ये बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी बनी है फ्रेंड्स। तो अब मैं यहाँ पर ये जो नोज़ल आता है केक की आइसिंग के लिए वो ले रही हूँ और एक प्लास्टिक मैंने ग्लास में लगा लिया है और इसमें हमारी जो क्रीम रेडी हुई है वो हम फिल कर लेंगे फ्रेंड्स।
आप चाहें तो स्टेपुला की मदद से आसानी से केक को डायरेक्ट भी क्रीम से सजा सकते हैं, पर मैं यहाँ पर आपको नोज़ल से इसे डेकोरेट करना दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक मफ़िन ले लिया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट जैसी हमारी ये whipped cream रेडी हुई है और बहुत ही अच्छा इसका इफ़ेक्ट आया है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रूम टेम्परेचर पर पिघलेगा भी नहीं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करना।